हेलो अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to the kitchen ka Zaika। तो आज हम आ गए हैं एक और स्पेशल रेसिपी के साथ, जो कि है shahi butter chicken masala gravy. तो मैं यहाँ पे चिकन के साथ एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाने जा रही हूँ। आ, तो आप जल्दी से मुझे सब्सक्राइब करें और पूरे वीडियो को बिना स्किप किए देखें। तो मैंने यहाँ पे एक किलो भर का गोश्त अच्छे से वॉश करके एक बाउल में निकाल लिया है। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच भर का नमक। नमक टेस्ट के हिसाब से डालिए। हम इसको आधे से एक घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ेंगे, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट डालेंगे इसमें आधा नींबू, यानी कि आधा नींबू का रस हम इसमें डाल रहे हैं। नींबू से काफ़ी हद तक जो चिकन का स्मेल होता है वो कम हो जाता है और मैरिनेशन में बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट उभर के आता है। फिर हम डाल देंगे इसमें दो चम्मच भर का अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम डाल रहे हैं इसमें आधी कटोरी भर का दही। तो एकदम गाढ़ा दही हमने अच्छे से बीट कर लिया है और उसको हम इसमें चिकन में हम डाल देंगे। बस यही इंग्रेडिएंट से हम चिकन को मैरिनेशन करने वाले हैं। तो इसको अच्छे से हम मिक्सअप कर लेंगे ताकि जितने भी मसाला है जो हमने चिकन में डाला है वो अच्छे से मैरिनेशन हो जाए और चिकन हमारा बहुत ही सॉफ्ट और टेंडर बन के निकले। तो इस तरह से हमको इस तरह से अच्छे से मिक्सअप कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फूडी फ्रेंड्स के साथ और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें कि आपको मेरे ये रेसिपी कैसे लगते हैं। तो बहुत ही आसान और बहुत ही इजी रेसिपी मैं आपको दिखा रही हूँ जो घर के मसालों से बन जाती है। तो हमने यहाँ पे मैरिनेट कर लिया है, इसको हम ढक देंगे आधा से एक घंटे के लिए। चलिए तब तक इसका मसाला हम प्रिपेयर कर लेते हैं। एक ग्राइंडर जार लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे तीन कटे हुए जो प्याज है उसको हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है, गोल्डन फ्राई कर लिया है, उसको हम इसमें डाल देंगे। प्याज को हमने यहाँ पे कच्चा नहीं डाला है, अच्छे से बारीकी से स्लाइस करके इसको हमने फ्राई कर लिया था। अब हम इसमें डालेंगे बाकी के हमारे मसाले। तो पाँच से छः हम डालेंगे इसमें लौंग, तीन डालेंगे हम दालचीनी बड़े, चार हम डालेंगे हरी इलायची, एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे इसमें काली मिर्च। दो मोटे कटे हुए टमाटर हम डाल देंगे। हम मीडियम साइज़ के टमाटर ले रहे हैं। अब थोड़ा सा वाटर ऐड करके इसको हम अच्छे से ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे अच्छे से पेस्ट बना लिया है इसका। तो मसाला हमारा रेडी है। चलिए अब हम यहाँ पे एक भगोना ले रहे हैं, उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच बटर। क्योंकि ये butter chicken masala gravy है तो इसमें बटर तो थोड़ा सा ज़्यादा ही लगेगा। अगर आप बटर नहीं डालना चाहते हैं तो आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तेल। तेल हम आधी कटोरी भर का डाल रहे हैं क्योंकि ये नॉनवेज है, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। हमने जो ऑनियन, हमने जो प्याज अच्छे से फ्राई कर ले थे वही तेल हमने इसमें यूज़ किया है। तो यहाँ पे आधे कटोरी भर का मैंने तेल डाल दिया है। अब जब गर्म हो जाए इसमें हम डालेंगे दो तेज़पत्ता और ग्राइंड किया हुआ पेस्ट हम डाल देंगे और इसको हम अच्छे से भुनेंगे क्योंकि गरम मसाले और टमाटर जो है वो कच्चा था, इसलिए हम इसको हमारे बटर के साथ अच्छे से हम इसको भुनेंगे पाँच से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरह से अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे इसको सारे मसाले डाल के। जितना भी हमने इसको ग्राइंड किया है हमने सारे मसाला इसमें डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्सअप करके इसको हम अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी और इसको फिर से हम मिक्सअप करेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे हम इसको अच्छे से भून रहे हैं फ्रेंड्स। अब ढक देंगे इसको पाँच से सात मिनट के लिए ताकि जितने भी मसाला है वो अच्छे से भुना जाए। तो चलिए ओपन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं जितना भी ऑयल है वो हमारे मसालों से बिल्कुल सेपरेट हो चुका है, अलग हो चुका है और बहुत ही अच्छी सी यहाँ पे खुशबू आ रही है मसालों की, प्याज की। जितने भी हमने मसाले, गरम मसाले डाले हैं उसकी बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो इस तरह से हमने पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मसालों को भून लिया था। अब हम इसमें डालेंगे मैरिनेट किया हुआ हमारा चिकन। तो जब भी दावत हो या फिर अगर आपको घर में कुछ स्पेशल बनाना हो तो आप इस तरह से बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। ये बघारे खाने में आप यूज़ कर सकते हैं, आप खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। ज़ीरा राइस में बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप स्टीम राइस के साथ खाना चाहें, रोटी, पराठा, नान, जिसके साथ चाहे आप इसको खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी ये लगता है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो इसको हम अच्छे से मिक्सअप कर देंगे ताकि जितने भी मसाले हैं वो चिकन में हमारे अच्छे से कोट हो जाए। चलिए अब हम इसको, अब हम इसमें डालेंगे हल्की सी धनिया की पत्तियाँ और थोड़े से पुदीना की पत्ती। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है चिकन में। हम लास्ट में फिर से गार्निश करेंगे, लेकिन हम जब ये पका रहे हैं उसमें भी हम थोड़ा सा ऐड करेंगे। तो इसको हम फिर से मिक्सअप कर देंगे। तो अच्छे से हमने यहाँ पे मिक्सअप कर दिया है चिकन। अब हम इसको ढक देंगे 20 से 25 मिनट के लिए और इसको अच्छे से हम गला लेंगे। बीच-बीच में आप मिलाते रहिए। चलिए 20 से 25 मिनट हो चुका है, ओपन करके देखते हैं। तो हमारा जो बटर और तेल है वो अच्छे से दिख रहा है यहाँ पे और काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। इसको अच्छे से हम मिक्सअप करेंगे। हमारा चिकन भी यहाँ पे अच्छे से गल चुका है, एक बार आप चेक कर लें। तो अच्छे से इसको मिक्सअप करेंगे। अब हम डालेंगे 1 से 1.5 चम्मच धनिया का पाउडर। नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें 3 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मैं थोड़ा सा चटपटा खाती हूँ इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है। आप जितना चटपटा खाते हैं आप उस हिसाब से ले लीजिए। इसको अच्छे से मिक्सअप करेंगे। फ्रेंड्स मुझे लाइक ज़रूर करें अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो। फिर 4 से 5 हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च कटे हुए, इसको भी हम अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। अब इसको हम अच्छे से भूनेंगे तब तक जब तक जो तेल है वो अच्छे से दिखने ना लगे। 2 से 3 मिनट तक हम अच्छे से भूनेंगे ताकि मिर्च और धनिया का पाउडर जितना भी हमने डाला है चिकन में वो अच्छे से पक जाए।
तो चलिए ओपन करके देखते हैं, दो से तीन मिनट हो चुका है। जितने भी हमने मसाले डाले हैं वो अच्छे से भुन गए हैं। फिर हम डालेंगे इसमें काजू और बादाम का पेस्ट। हमने यहाँ पे चार से पाँच बादाम और चार से पाँच काजू लिए थे। अच्छे से हमने इसको पीस के पेस्ट बना लिया है। अब उसको हम इसमें डाल देंगे। क्योंकि ये shahi butter chicken masala gravy है तो शाही अंदाज में तो ये रहेगा। और थोड़ा सा इसमें काजू और बादाम का जो पेस्ट है उससे जो टेस्ट आएगा इसमें वो बहुत ही ऑसम रहेगा। तो एक रिचनेस के हिसाब से ये हमारी ग्रेवी बन रही है। इसमें हमने बटर डाला है, काजू बादाम का पेस्ट डाला है, तो काफ़ी शाही हमारा ये butter chicken बन रहा है। तो इस हिसाब से हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि हमारा जो चिकन है वो गला या नहीं। तो चिकन तो हमारा अच्छे से गल चुका है और मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं, जितने भी मसाले हमने ऐड किए हैं। इस बात का ध्यान रखें कि आपका चिकन ओवर कुक ना हो जाए। फिर हम डालेंगे ग्रेवी के लिए इसमें एक से डेढ़ ग्लास पानी हम डालेंगे। जितना ग्रेवी आपको चाहिए आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ ग्लास भर का पानी डाला है। यहाँ पे हम चेक कर लेंगे हमारा नमक और मिर्च। चलिए इसको ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। तो चलिए ओपन करके देखते हैं, पाँच मिनट हो चुका है। तो हमारा जो ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छे से पक रही है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है फ्रेंड्स। लास्टली हम इसको गार्निश करेंगे खूब सारे धनिया की पत्तियों के साथ। अब इसको हम मिक्स करेंगे और दो मिनट और स्लो फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे। तो फ्रेंड्स दो मिनट हो चुका है, चलिए ओपन करके देखते हैं। तो हमारा यहाँ पे shahi butter chicken masala gravy बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है और कितना खूबसूरत लग रहा है और ग्रेवी हमारा अच्छे से पक चुका है। जितना भी बटर और तेल है वो सेपरेट हो चुका है, अच्छे से ऊपर की तरफ आपको दिखने लगा है, मतलब आपकी ग्रेवी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो इसको आप गर्मा गर्म अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं, खाएं और खुश रहें। Thanks For Watching. मैं तो इसको एंजॉय कर रही हूँ बघारा राइस के साथ, और बघारा राइस की जो रेसिपी है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं।